Hello everyone, welcome back to Bhumika Ki kitchen. तो आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस और इजी वे में बन जाने वाले mango लड्डू की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो mango के सीज़न जाने से पहले एक बार आप ये लड्डू ज़रूर बना लीजिएगा। तो अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए इसे बनाते हैं। इसको बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक बड़े साइज़ का mango ले लिया है। आपके पास जो भी वैरायटी का mango हो वो आप ले सकते हो। तो इसको सबसे पहले हम अच्छे से छील लेंगे। इसके बाद हम इसकी छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे इसको। और इसके बाद हम इसे ग्राइंडर जार में डालकर इसकी हम बारीक सी प्यूरी बना लेंगे। अगर ग्राइंड करने में आपको दिक्कत हो रहा है इसमें तो आप इसमें थोड़ा सा बिल्कुल पानी ऐड कर सकते हैं, वन या टू टेबल स्पून, इससे ज़्यादा नहीं। तो देखिए इसका प्यूरी बन गया है, तो इसको एक साइड में रख देते हैं। अभी मैंने गैस पर एक पैन चढ़ा दिया है और उसमें मैंने लगभग 100 ग्राम डेसिकेटेड कोकोनट डाला है और इसको हम तीन चार मिनट अच्छे से रोस्ट कर लेंगे, इससे ज़्यादा नहीं करेंगे, इसका कलर नहीं चेंज होना चाहिए। तो हमारा कोकोनट अच्छे से रोस्ट हो गया है, तो अभी इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इसको भी अभी हम एक साइड में रख देते हैं। इसके बाद मैंने गैस पर फिर से एक पैन चढ़ा दिया है और उसमें हम अपना ये ग्राइंड किया हुआ mango पल्प डाल देंगे और उसको एक दो मिनट इसी तरह से पकाएँगे। इसके बाद मैंने इसमें कंडेंस मिल्क डाला है, तो हमारा जितना mango पल्प है उसका हाफ क्वांटिटी में हम ये कंडेंस मिल्क डालेंगे और इसके बाद हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और बिल्कुल गैस के फ्लेम को हम लो रखेंगे या मीडियम। ये देखिए ये पक रहा है, तो अभी इसमें हम अपना ये रोस्ट किया हुआ डेसिकेटेड कोकोनट डाल देंगे इसमें और उसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसे लगातार चलाते हुए पकाएँगे जब तक कि ये इतना गाढ़ा नहीं हो जाता कि इसके हम आसानी से लड्डू बना लें और ये पैन छोड़ने लगे। तो ये देखिए ये पैन छोड़ रहा है और ये काफ़ी थिक हो गया है, तो और ठंडा होने पर और ज़्यादा ये थिक हो जाएगा। तो अभी हम गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसे हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसे हम ठंडा कर लेंगे। तो ये देखिए इसे अभी हम ठंडा कर लेते हैं। तो ये ठंडा हो गया है, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं, बस हल्का सा गर्म रहना चाहिए।
तो मैंने कि हमारे लड्डू एक शेप के बने, इसलिए मैंने स्पून में इस तरह से लेकर मैं लड्डू बना रही हूँ। तो आप इस तरह से बना सकते हैं जिससे कि आपके सारे लड्डू एक शेप का बने। इसके बाद इसके ऊपर मैंने ये डेसिकेटेड कोकोनट की कोटिंग कर दी है। और ये देखिए हमारा लड्डू बन गया है अच्छा सा। और ये देखिए देखने में भी ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो इसी तरह से हम सारे लड्डू बना लेंगे। आप इसे फ्रिज में भी स्टोर करके वन वीक के लिए रख सकते हैं। तो अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और ये डिलीशियस से लड्डू आप मैंगो सीजन जाने से पहले एक बार ज़रूर बना लीजिएगा। Thank you.